नमस्कार कोईक इंडिया चैनल में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि मोबाइल के कीवर्ड पर फोटो कैसे लगाते हैं यानिकी सेट करते हैं तो इस वीडियो को देखते रहें तो चलिए सुरू करते हैं तो mobile के keyword पर photo को लगाने के लिए set करने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने phone में settings को open करना है तो चलिए settings को open करते हैं open करने के बाद आपको उपर keyword scroll करना है scroll करने के बाद आपको एक additional settings का option मिलेगा अब आपको यहाँ पे जाना है जाने के बाद यहाँ पर आपको एक keyword and input method का option मिलेगा आपको यहाँ पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको current keyword में जो भी keyword को select किये होंगे वो यहाँ पर दिख जागा तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा gboard select है उसके बाद आपको नीचे में आपको manage keyword का option मिलेगा तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो भी आपका keyword है वो आपको दिख जागा तो आपको gboard पे आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक theme का option मिलेगा तो आपको यहाँ पर जाना है जाने के बाद यहाँ पर आपको एक my theme का option मिलेगा और यहाँ पर आपको एक plus का option दिखेगा तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपके गिलेरी में जो भी फोटो होगा यहां पे दिखने लगेगा आप यहां से आप जिस फोटो को लगाना चाते हैं सेट करना चाते हैं उस फोटो को आपको सेलेक्ट कर लेना है select करने के बाद आप photo का जितना भी भाग अर्जेस्ट करना चाहते हैं इस तरह से उसको आप अर्जेस्ट कर सकते हैं तो इस तरह से आपको जो भी भाग लगाना है उसको आपको अर्जेस्ट कर लेना है अर्जेस्ट करने के बाद आपको next पे click करना है किलिक करने के बाद यहां से आप जितना भी कीवर्ड पे बराइटनेस फूटो का रखना चाहते हैं इसको इस तरह से आप अरजेस्ट कर सकते हैं तो यहां से आपको जितना भी बराइटनेस रखना है उसको यहां से आपको अरजेस्ट कर लेना है और जेस्ट करने के बाद अब आपको क्या करना है कि डन पे क्लिक कर देना है इतना करने के बाद आपको क्या करना है कि अपलाई पे क्लिक करना है और उसके बाद यहां से आपको कट कर देना है कट करने के बाद आपको क्या करना है कि अपने फोन में कीवर्ड को ओपिन करना है तो चलिए हम अपने फोन में वार्चेप को ओपिन करते हैं ओपिन करने के बाद यहाँ पर हम अपने वार्चेप के किसी भी चैट पर किलिक करते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं कि यहां पर keyword पर फोटो लग गया है तो इस तरह से आप अपने mobile के keyword पर किसी भी फोटो को लगा सकते हैं, set कर सकते हैं, धन्यवाद